Hello everyone, welcome to Krishna Coaching Centre. और sociology में chapter number four culture and socialization में एक छोटी सी स्टोरी दे रखी है। उस स्टोरी को ध्यान से देखते हैं थोड़ा, बहुत ही प्यारी कहानी है ये। तो the bell है एक स्टोरी जो लिखी है Geeta Krishnankutty जी ने, एंड उन्होंने बहुत प्यार से कुछ चीज़ों को डिस्क्राइब करने की कोशिश करी है। तो लंच टाइम का टाइम चल रहा था और आर्ग्यूमेंट होती है एक यंग लड़की में और उनके फैमिली में कि जो साउथ इंडियन का कल्चर है जिसमें जो बेल है, टेंपल की जो बेल होती है वो पुजारी की डॉटर ने बजाई थी। तो ये यंग गर्ल क्या आर्ग्यू कर रही है कि उसको भी वो बेल बजानी है। तो जो यंग रिबेलियस गर्ल थी वो भी she wanted to ring the bell, क्योंकि उसने कहा कि जो थंगम थी वो कोई ऐसा डिफरेंट नहीं है। तो थंगम कौन? जो प्रिस्ट की बेटी थी। And Thangam is not different than her and her friends. So she also added कि we all are equal in the eyes of God, कि हम सब ना भगवान की नज़रों में ना इक्वल हैं। अब जो फैमिली मेम्बर थी भाई साहब, उनको लगा कि लड़की तो विद्रोह करने लग गई। कुछ भी नया बोलो तो परिवार वालों को तो पहले तो विद्रोह ही लगता है ना। और उन्हें लगा कि बड़ी होगी तो अपने आप समझ जाएगी, एक्सेप्ट कर लेगी विजडम को, एंड अनक्वेश्चनिंगली हमारी बातें मान जाएगी, ऑब्वियस सी बात है। पर जो यंग रिबेलियस गर्ल थी ना, उसने सारी इंस्ट्रक्शन फैमिली की सुनी और उसको लगा नहीं कि वो ऐसा कुछ करेगी। वो रिवर साइड गई नहाने के लिए अपनी ग्रैंड मदर के साथ, और ग्रैंड मदर ने उसके कॉम टाइटली ऐसे तेल वेल लगा के बांध दिए। और केलू नायर जो उनकी फैमिली के सर्वेंट थे, उसको इंस्ट्रक्ट किया गया कि आप उनके साथ जाओ टेम्पल तक। और उसने डिनाई करा बच्ची ने कि नहीं नहीं, ऐसा कोई नहीं जाएगा मेरे साथ, मैं ऐसे बड़ी हो गई हूँ। पर मदर ने उसे इग्नोर कर दिया। अब यंग गर्ल जो थी वो जल्दी से जल्दी रास्ता पूरा ख़त्म करना चाहती थी। अब एट द टेम्पल उसने क्या देखा, यूजुअल ग्रुप ऑफ वुमेन थी जो वहाँ पे गैदर हो रही थी टेम्पल के डोर के बाहर, इकट्ठा हो गई थी पूरी। एंड उन्होंने अपनी स्पीड इंक्रीज करी और उसने इग्नोर कर दी केलू नायर की एडवाइस। केलू नायर कह रहा होगा अरे, अरे रुक जाइए रुक जाइए रुक जाइए, पर लड़की तो भाग गई। अब उसके माइंड में बेहतरीन सा सीक्रेट मिशन था। She felt cool rock beneath her feet as she entered into the temple. वो भाग के जाती है और एकदम से टेम्पल में एंटर होती है। गॉडेस पार्वती जी के सामने वो सर झुकाती हैं क्रॉस्ड आर्म के साथ, उनकी ईयर्स टच करती हैं और जो क्राउडेड मेन सेंचुरी थी, जो क्राउडेड जगह थी, वहाँ पे आती हैं। अब जो नंबूदरी वुमेन थी वो they were standing in close circle, जो वहाँ की रिलीजियस प्रथा टाइप में वो क्लोज सर्कल में खड़ी थी कि अंदर कोई ना आ सके, वो क्लोज आई से प्रे कर रही थी। अब जो गर्ल थी उन्होंने प्रीस्ट की डॉटर थंगम को देखा और वो उसके सामने चैंट कर रही थी, प्रेयर्स चैंट कर रही थी। बिफोर she would regret, अपने डिसीजन पे इससे पहले वो रिग्रेट करे, उन्होंने अपने आप को ऐसे एकदम सर्कल में घुसा दिया। उन्होंने केलू नायर की ना शाउटिंग सुनी ना कुछ सुना, बेल की तरफ भाग गई क्विकली एकदम एक्साइटेड में, and came down before all could understand what had happened. अब फटाफट से जाके उसने बेल बजा दी। And she was light hearted happy. As she turned back she saw the temple. अब वो बहुत लाइट हार्टेड हैप्पी फील करी थी बेल बजा के। वो अब केलू नायर एकदम से उसको लेके जाने लगा अब हाथ पकड़ के। एज शी टर्न बैक उसने क्या देखा टेंपल को, शी फेल्ट ब्लेस्ड, उसको बहुत अच्छा लगा। As she reached home she found the silence was more eloquent than her speech. But घर आई तो घर पे बड़ी शांति सी थी। शांति किस प्रकार की, वो जब आप कुछ गलत कर देते हो तो शांत से नहीं हो जाते पेरेंट्स, वैसे ही शांति। तो she felt so as she saw the absence of, uh, papadums in her plate, और उसको लगा कि भाई साहब सब नाराज़ हैं क्योंकि उसके खाने की प्लेट में ना पपदम्स नहीं थे। अब स्टोरी एंड होती है with the feeling of happiness, क्योंकि जो यंग गर्ल थी उसको पता था कि जो गॉड हैं, गॉड की आइज़ में हम सब इक्वल होते हैं। बैकग्राउंड क्या था कि इस बच्ची ने स्कूल जाना शुरू कर दिया था और स्कूल्स में ये सब चीज़ें सिखाते थे। उसके परिवार वालों को लग रहा था स्कूल वाले पता नहीं क्या ही उल्टा सीधा सिखा रहे हैं, हमारे बच्चे ख़राब कर रहे हैं। सो ये एक छोटी सी समरी थी द बेल की। So thank you so much. I will meet you all in my next video. Thank you.